प्रिय विद्यार्थियों, सुप्रभात। I F S inter college Dorainiya Bareilly की ऑनलाइन क्लासेस में आपका स्वागत है। हम पढ़ रहे हैं कक्षा दस की हिंदी, चैप्टर नंबर एक चल रहा है हमारा सूरदास के पद। इससे पहले हम चार लेक्चर अपलोड कर चुके हैं, आप प्ले लिस्ट में जाकर देख सकते हैं। तो उससे आगे जारी रखते हुए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं। अगला जो हमारा पद है वो ये लिखा हुआ है कि ऊधो मन ना भय दस बीस, एक होतो सो गयो श्याम संग, को अब राधे ईश। इंदी शिथिल भई केशव बिन, ज्यों देही बिन शीस। आशा लागी रहत तन श्वासा, जीभी कोटि वरीश। कहने का मतलब ये है, सूरदासी जो हैं कहते हैं कि जो उद्धव हैं, श्री कृष्ण के मित्र हैं, वो गोपियों को समझाते हैं, कहते हैं कि आप श्री कृष्ण को भूल जाइए और उनकी जगह आप निराकार परम ब्रह्मा की उपासना कर लीजिए। तो गोपियाँ जो हैं उद्धव से क्या कहती हैं वो उसमें बताया गया। क्या कहती हैं आइए देखते हैं। तो गोपियाँ कहती हैं कि ऊधो मन ना भय दस बीस, कि हे उद्धव हमारे दस बीस मन नहीं है, हमारा तो केवल एक ही मन है, हमारे दस बीस मन नहीं है। आगे क्या कहती हैं, एक हो तो सो गयो, एक ही तो था, एक ही तो था, सो गयो, सो चला गया। श्याम संग किसके साथ में? श्याम के साथ में, अर्थात श्री कृष्ण के साथ में चला गया। को अब राधे ईश, अब राधे मतलब आराधना करना। तो अब हमारा जो मन है अब कौन से ईश्वर की आराधना करे, ऐसा बोल रही हैं गोपियां। इंदी शिथिल वही केशव बिन, इंदी मतलब जो इंद्रियां हैं, आँख कान नाक, ये कैसे हो गई? शिथिल हो गई हैं। शिथिल मतलब शक्ति विहीन हो गई हैं, काम ही नहीं कर रही हैं। जैसे आंखें हैं तो आंखों को कुछ दिखाई नहीं दे रहा है, हाथ है हाथ से कुछ स्पर्श नहीं हो रहा है, कानों से कुछ सुनाई नहीं दे रहा है, नाक से कुछ सूंघा नहीं जा रहा है। तो इंद्रियां कैसी हो गई हैं? शिथिल हो गई हैं, मतलब काम करना बंद कर दिया है। किसके वियोग में? श्री कृष्ण के वियोग में। ज्यों देही बिन शीश, किस प्रकार से हो गई हैं? जैसे कि बिना शीश के, यानी कि बिना सर के जो देही होती है उसके समान हो गई हैं हमारी इंद्रियां। आशा लागी रहित तन श्वासा, आगे क्या कहती हैं कि आशा लागी रहती, यानी कि श्री कृष्ण के लौटने की आशा लगी रहती है, आशा लगी रहती है तन श्वासा, और हमारे जो तन की सांसें हैं उनके लौट के आने की आस में चल रही हैं। जीभी कोटि वरीस, और आगे क्या कहती हैं कि उनके आने की आस में हम लोग जो हैं कोटि वरीस यानी कि करोड़ों वर्षों तक जीवी मतलब जीवित रह सकते हैं। उनके आने की आस में हम लोग करोड़ों वर्षों तक जीवित रह सकते हैं।
तुम तो सखा श्याम सुंदर के सकल जोग के ईश। आगे क्या कहती हैं गोपियां कि हे उद्धव, कि तुम तो सखा, तुम तो सखा श्याम सुंदर की, तुम तो श्याम सुंदर यानी कि भगवान श्री कृष्ण के सखा हो, मित्र हो। और क्या है, सकल जोग के ईश अर्थात संपूर्ण जगत के जानने वाले हो, जैसे कि भगवान श्री कृष्ण जानते हैं, अर्थात कह सकते हैं कि तुम हमारा उनसे मिलन करा सकते हो। सूर हमारे नंद नंदन बिनु और नहीं जगदीश। आगे जो है सूरदास जी कहते हैं कि गोपियां कहती हैं, क्या कहती हैं कि नंद नंदन, सूर हमारे नंद नंदन, यानी कि सूरदास जी कहते हैं कि गोपियां कहती हैं कि हमारे नंद नंदन, नंद नंदन कौन? भगवान श्री कृष्ण, यानी कि नंद के पुत्र भगवान श्री कृष्ण, बिनु और नहीं जगदीश, यानी कि बिनु मतलब बिना, उनके बिना और भी हमारा जगदीश मतलब भगवान, उनके बिना हमारा कोई भी भगवान नहीं है। तो ठीक है प्यारे बच्चों, ये आपका यहाँ से लेकर यहाँ तक इसकी व्याख्या कंप्लीट हो गई। संदर्भ इसका पूर्ववत रहेगा। प्रसंग इसमें क्या हो जाएगा? प्रसंग इसमें आपका ये हो जाएगा कि जब उद्धव जो है ब्रज में आते हैं तो गोपियां उनसे अपनी मन की व्यथा कहती हैं, सुनाती हैं, और वो उनसे ये कहती हैं कि हम श्री कृष्ण के अलावा किसी और की आराधना करना नहीं चाहते। तो ये इसका क्या हो जाएगा? संदर्भ हो जाएगा प्यारे बच्चों। काव्य काव्यगत सौंदर्य क्या रहेगा? काव्यगत सौंदर्य में आपका जो इसमें मेन पॉइंट है क्या कहा गया है कि गोपियां जो है भगवान श्री कृष्ण के अलावा किसी की आराधना नहीं करना चाहती, आप ऐसा लिख सकते हैं पहली लाइन में। और उसके बाद भाषा ब्रज भाषा रहेगी। और जो आपका रस होगा वो कौन सा होगा? वियोग श्रृंगार होगा, क्योंकि विछड़ने की बात है इसमें। और अलंकार आपका अनुप्रास श्लेष अलंकार होगा। और जो छंद होगा वो आपका कौन सा होगा? गेय पद होगा। तो इस प्रकार से ये जो हमारा पद है यहाँ से यहाँ तक पूरी तरीके से कंप्लीट हो जाता है। अब दूसरा जो छंद है हमारा, सॉरी दूसरा जो पद है इसको देखते हैं हम, तो इसको कंटिन्यू करते हैं। आइए देखते हैं ये क्या लिखा हुआ है। निर्गुण कौन देश को बासी, मधुकर कही समुझाई, सहो दे बूझत साच न हासी। यानी कि जो गोपियां हैं भ्रमर के माध्यम से क्या कहती हैं, देखते हैं इसमें। कहती हैं गोपियां कि आपका ये जो निर्गुण ब्रह्मा है वो कौन से देश का रहने वाला है, कि निर्गुण कौन देश को बासी। यानी कि जो गोपियां हैं वो कहती हैं भ्रमर के माध्यम से कि आपका जो निर्गुण ब्रह्मा है, निराकार ब्रह्मा, वो किस देश का रहने वाला है। मधुकर कही समुझाई सहोदय, मधुकर मतलब होता है भवरा। वो भवरे से कह रही हैं कि हे भवरे मुझे समझा कर, मधुकर कही समझाए, यानी कि भवरे से कह रही हैं सौ दे कि मैं तुझे, सौ मतलब होता है शपथ देना, मैं तुझे शपथ देती हूँ, यानी कि सौगंध खा के तुझसे पूछती हूँ कि मुझे समझा दे। बूझत सांच ना हंसी, मैं तुझसे सच सच पूछना चाहती हूँ, मैं हंसी मजाक नहीं कर रही हूँ, ऐसा बोल रही हैं। को है जनक, कौन है जननी। जनक मतलब होता है पिता, कि इनका पिता कौन है, कौन है जननी, माता कौन है, इनकी माता कौन है, कौन है नारी, इनकी अर्थात इनकी पत्नी कौन है।
को दासी, और इनकी दासी कौन है? निर्गुण कौन देश को वासी, यानी कि इनके पिता कौन है, इनकी माता कौन है, इनकी पत्नी कौन है और इनकी दासी कौन है। कैसो बरन वेश, इनका कैसा एक वेशभूषा है, अर्थात किस प्रकार के वस्त्र पहनते हैं, इनकी वेशभूषा कैसी है। किही रस में अभिलाषी, और किस रस में अभिलाषा करने वाले हैं। अभिलाषी का मतलब होता है इच्छा करने वाला, किस रस की इच्छा करने वाले हैं ये। पावेगो पुन कियो आपनो, जोरे करेगो गासी। आगे गोपियां क्या कहती हैं भवने से कि पावेगो पुन कियो आपनो, जोरे करेगो गासी। गासी मतलब छल। यदि है भवरे तो हमसे छल करेगा तो अपना किया हुआ अपने आप ही तू पाएगा, जैसा करेगा वैसा भरेगा, ऐसा कह रही हैं। सुनत मौन हवै रहो, सुनत मौन है रहो बाबरो, सूर सवै मतिनासी। और लास्ट में क्या कहते हैं कि इन सब बातों को, गोपियों की इन सब बातों को सुनकर जो उद्धव होते हैं वो कैसे रह जाते हैं, सुनते रहते हैं, यानी कि मौन हो जाते हैं, बावरे की तरह सुनते रहते हैं। सूर्य सवय मति नासी, मति माने उनकी बुद्धि और नासी माने मतलब क्या हो जाती है, नष्ट हो जाती है। यानी कि वो क्या कहते हैं, एक तरीके से कंफ्यूज हो जाते हैं कि मैं इनसे अब क्या बात कहूँ, सब प्रकार से कंफ्यूज हो, हो जाते हैं, कंफ्यूज हो जाते हैं। मति नासी यानी और उनकी बुद्धि जो है कैसी हो जाती है, नष्ट हो जाती है, उनकी बुद्धि नष्ट हो जाती है। तो प्यारे बच्चों, ये आपकी यहाँ से यहाँ तक इसकी व्याख्या हो गई। संदर्भ पूर्ववत रहेगा। प्रसंग इसमें क्या हो सकता है कि इसमें जो उद्धव हैं वो गोपियों को निर्गुण ब्रह्मा के बारे में उपदेश देते हैं, लेकिन जो गोपियां हैं वो साकार ब्रह्मा की उपासक हैं। वो उनकी बात को, उनकी किनकी, उद्धव की बात को गंभीरता से नहीं सुनती हैं और उनकी बात का उपहास करती हैं। उपहास मतलब कह सकते हैं उनकी बात को ध्यान से नहीं सुनती हैं, उपहास करती हैं, हाँ मजाक बनाती हैं, उपहास करती हैं और भ्रमर के माध्यम से कहती हैं। जो भी बात उन्होंने कही है किसके माध्यम से कही है, भ्रमर के माध्यम से कहती हैं। क्या कहती हैं उसके बाद आप व्याख्या लिख देंगे, ये इसका प्रसंग हो जाएगा। तो प्यारे बच्चों, इसका काव्य का सौंदर्य क्या हो सकता है कि इसमें गोपियों की कृष्ण के, गोपियों की कृष्ण के प्रति प्रेम भावना व्यक्त हुई है। और क्या लिख सकते हैं आप कि गोपियों की तर्कशीलता का चित्रण किया गया है कि उन्होंने अपनी बात को किस प्रकार से भ्रमर के माध्यम से कहा है। भाषा ब्रज होगी, रस इसमें भी क्या होगा, वियोग श्रृंगार होगा क्योंकि बिछड़ने की बात है इसमें। और जो आपका अलंकार होगा वो मानवीकरण और वक्रोक्ति, ये कुछ अलग प्रकार के अलंकार हैं जो आपके सिलेबस में नहीं है। जो अलंकार होगा इसमें मानवीकरण और वक्रोक्ति अलंकार होगा। तो प्यारे बच्चों, ये आपकी यहाँ से यहाँ तक की व्याख्या संदर्भ सहित पूरी हो गई। मुझे पूरी उम्मीद है कि यहाँ से जितना भी मैंने पढ़ाया है आपकी परीक्षा में ज़रूर आएगा, और वही पढ़ाया है जो परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो प्यारे बच्चों, ये वीडियो आपको कैसा लगा? अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए पद्यांश के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।